है दोस्तों आप सबका टैलेंट वाइज की आज की इस धमाकेदार video में। इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के थर्ड ओडीआई क्रिकेट मैच की dream11 team prediction के बारे में। सो दोस्तों, जो टीम मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ बहुत ही मजबूत टीम होगी और इस टीम की मदद से आप ग्रैंड लीग जीत पाओगे, जिसमें कि बहुत बड़े प्राइजेज भी आप विन कर सकते हो। सो video को पूरा एंड तक देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि फैंटेसी टीम कैसे सिलेक्ट की जाती है, कौन से खिलाड़ी को लेना रहता है, कौन से खिलाड़ी को नहीं लेना है, किसे कैप्टन बनाना है, किसे वाइस कैप्टन बनाना है, कैसे आप ग्रैंड लीग बेसिकली जीत सकते हैं। सो video को पूरा एंड तक देखिएगा। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरुआत करते हैं इस धमाकेदार video की। और मैं आपको बताता हूँ इस पर्टिकुलर मैच का, जो कि आज डेढ़ बजे शुरू होने वाला है, डिटेल एनालिसिस। सो करंटली आप देख पा रहे हो यहाँ पे इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच में ये मैच होने वाला है और dream11 team prediction पूरा हम डिटेल में यहाँ पे करने वाले हैं। अब जरूरी नहीं कि ये टीम आप dream11 पे ही बनाओ, आप किसी भी फैंटेसी ऐप का यूज करते हो, आप जो है इसको यहाँ पे बेसिकली हाँ, जो है समझ सकते हो अच्छे से, राइट, ताकि आप वो खिलाड़ी पकड़ पाओ जो कि आप अपनी टीम में लेना चाहते हो। अब यहाँ पे मैच डिटेल आपके सामने है। आज तीसरा मैच है 27 सितंबर को Saurashtra cricket association stadium ground में ये मैच खेला जाएगा और एक बज के तीस मिनट पे ये मैच शुरू हो जाएगा। सो अगर अपन मैच की प्रीव्यू की बात करें तो भा-, भारतीय टीम ने दूसरे मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया टीम को 99 रन से हराया और श्रृंखला को अपने नाम कर लिया है। पहले बल्लेबाजी करते हुए भारतीय टीम ने शुभमन गिल और श्रेयस अय्यर के शतक की बदौलत 5 विकेट के नुकसान पर 399 रन बनाए, जिसके जवाब में ऑस्ट्रेलियाई टीम रविंद्र जडेजा, रविचंद्रन अश्विन की बेहतरीन गेंदबाजी के आगे टिक नहीं पाई। ऑस्ट्रेलिया टीम की तरफ से पिछले मुकाबले में डेविड वार्नर, सीन एबॉट ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया। इस मुकाबले में रोहित शर्मा और विराट कोहली की वापसी भी हो रही है। सो इन दोनों को जो है बेसिकली शुरुआत के दोनों मुकाबलों में आराम दिया गया था। वही ऑस्ट्रेलियाई टीम की तरफ से अभी तक ग्लेन मैक्सवेल और मिचेल स्टार्क की फिटनेस को लेकर कोई भी खबर सामने नहीं आई है। अब यहाँ पे आप देखिए मौसम रिपोर्ट की हम बात करते हैं। आसमान में हल्के बादल छाए रहेंगे, हल्की सी बारिश होने की संभावनाएं भी यहाँ पे हमें लग रही है। तापमान जो है 28 डिग्री सेल्सियस रह सकता है, उम्मीद हमारे सामने है। अब यहाँ पे पिच रिपोर्ट की बात करते हैं India versus Australia ODI series के। सो देखिए पिछले कुछ मुकाबलों के अनुसार ये पिच बल्लेबाजों और गेंदबाजों दोनों के लिए अनुकूल नजर आई है। इस पिच पर पिछले पांच गेंदबाजों पांच मुकाबलों में अट्ठावन में से 40 विकेट तेज गेंदबाजों ने लिए तथा 18 विकेट जो है स्पिन गेंदबाजों ने लिए। पहली पारी का जो औसत स्कोर हमें यहाँ पे देखने को मिला है तो पहली पारी का औसत स्कोर दो सौ अट्ठासी रन है, लेकिन पहली पारी में बल्लेबाजी करना यहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल है। दूसरी पारी में बल्लेबाजी थोड़ी आसान है और लक्ष्य का पीछा करते हुए यानी कि सेकेंड इनिंग में बैटिंग करते हुए 60% मुकाबले जीते गए। अब बात करते हैं प्लेइंग 11 की, यानी कि संभावित एकादश। देखिए ध्यान से, रोहित शर्मा जो कि इनके कैप्टन है, ईशान किशन जो कि हाँ जो है बेसिकली हाँ बल्लेबाज है, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, केएल राहुल, हार्दिक पांड्या या सूर्य कुमार यादव, रविंद्र जडेजा, रविचंद्रन अश्विन, मोहम्मद शमी या कुलदीप यादव, मोहम्मद सिराज, जसप्रीत बुमराह। ये प्लेइंग 11 था इंडिया का, यानी कि ये वो खिलाड़ी है जो ग्राउंड पे रियल में खेलने वाले हैं डेढ़ बजे। अब ऑस्ट्रेलिया की टीम का जो प्लेइंग 11 है वो मैं आपको बता दूं। बेसिकली आप चीज़ ध्यान रखिएगा कि ये संभावित प्लेइंग 11 है, यानी कि एंड मोमेंट तक इनमें कुछ भी चेंजेज हो सकता है। So David Warner, Matthew Short, Steven Smith, Marnus Labuschagne, Josh Inglis, Alex Carey, Cameron Green, Sean Abbott, Adam Zampa, Josh Hazlewood, Spencer Johnson, Mitchell Starc. अब dream11 टॉप पिक्स की अपन बात करते हैं। चार खिलाड़ी बताऊंगा भारत की तरफ से, चार खिलाड़ी बताऊंगा ऑस्ट्रेलिया की तरफ से, और लाजवाब खिलाड़ी होंगे। सो भारत की तरफ से जो खिलाड़ी है वो है विराट कोहली। शुरुआती दो मुकाबलों में आराम करने के बाद अब टीम में वापस आ चुके हैं और इस मैदान पर इन्होंने शानदार प्रदर्शन करते हुए तीन मैचों में 170 रन बनाए तथा ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तैंतालीस मुकाबलों में इक्कीस सौ उनसत्तर रन बना चुके हैं। श्रेयस अय्यर तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करने आए पिछले मुकाबले में और शानदार प्रदर्शन करते हुए 90 गेंदों में 105 रन की बेहतरीन पारी खेली। लोकेश राहुल अभी तक दोनों मुकाबलों में अर्धशतक लगा चुके हैं और इस श्रृंखला में 110 रन टोटल बना चुके हैं। इस मैच में भी अच्छा विकल्प है। मोहम्मद शमी ये काफ़ी अनुभवी तेज गेंदबाज है और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ इनका रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है। इन्होंने 22 मुकाबलों में 35 विकेट लिए और इस श्रृंखला के पहले मुकाबले में इन्होंने 5 विकेट लिए थे। अब बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया टीम के चार खिलाड़ियों की जो कि काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं। उनमें डेविड वार्नर, आप सभी को बताया अनुभवी सलामी बल्लेबाज है और इस श्रृंखला में 105 रन बना चुके हैं और पिछले जो है मैच में इन्होंने अर्धशतक लगाया था। सीन एबॉट ये ऑलराउंडर खिलाड़ी है और अपनी टीम के लिए इन्होंने पिछले मुकाबले में चौपन रन की पारी खेली और एक विकेट लिया। स्टीव स्मिथ ये काफ़ी अनुभवी खिलाड़ी के होने के बावजूद कप्तान भी है और भारत के खिलाफ 25 मुकाबलों में ग्यारह सौ छियासी रन ये बना चुके हैं। इस मैदान पर इन्होंने एक मुकाबला खेला है और हाँ अंठानवे रन यानी कि 98 रन बनाए।
एडम जंपा ये काफ़ी प्रमुख जो है लेग स्पिन गेंदबाज है और भारत के खिलाफ 21 मुकाबलों में 34 विकेट ये ले चुके हैं। अब मैं आपको कप्तान एंड उपकप्तान के सुझाव शो करता हूँ। सो देखिए, कप्तान के तौर पे आपको Virat Kohli, Steve Smith and Rohit Sharma को रडार पे रखना है। हालांकि मैं यहाँ पे आपको सजेस्ट करूंगा कि आप स्टीव स्मिथ या रोहित शर्मा में से किसी को देखें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। विराट कोहली को भी आप देख सकते हैं, लेकिन पिछले दो मैचों से बाहर थे, हो सकता है इस बार परफॉर्मेंस सही हो ना हो, राइट। उपकप्तान की अगर अपन बात करें, David Warner, Lokesh Rahul and Ishan Kishan में से आप देख सकते हो। ऑफकोर्स आप इनके बियॉन्ड भी सोच सकते हो, ये सिर्फ मैं अपना प्रेडिक्शन आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। सो, अब dream11 team वन में आपको पूरी बताता हूँ। तो देखिए, विकेट कीपर के तौर पे लोकेश राहुल, बल्लेबाज Virat Kohli, Surya Kumar Yadav, Steve Smith, Shreyas Iyer, allrounder Ravindra Jadeja, Cameron Green, गेंदबाज रविचंद्रन अश्विन, मोहम्मद सिराज, एडम जंपा, कुलदीप यादव। अब dream11 team टू की अपन बात करते हैं तो dream11 team टू में आप देखिए यहाँ पे यहाँ पे भी आप टीम देख ही सकते हैं। सो देखिए, wicket keeper Ishan Kishan and batsman Rohit Sharma, Virat Kohli, David Warner और श्रेयस अय्यर एंड लाबुशेन। इसके अलावा ऑलराउंडर आप रविंद्र जडेजा, सी ग्रीन को भी ले सकते हो। बॉलर्स में आप M Siraj, Jasprit Bumrah and Josh Hazlewood को आप ले सकते हैं। सो, ये पूरा जो है बेसिकली यहाँ पे हाँ dream11 team था, जो दो टीम मैंने यहाँ पे शेयर किया। अब विशेषज्ञ का क्या कहना है इसके बारे में उसको यहाँ पे देखते हैं। तो देखिए, इस पिच पर बल्लेबाजों को मदद मिलती है। दूसरी पारी में स्पिन गेंदबाजों को हाँ पिच से थोड़ी मदद मिलेगी। रोहित शर्मा कप्तान और उपकप्तान के लिए बहुत अच्छा विकल्प है, जो कि मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। इंडिया के ये मैच जीतने की संभावनाएं यहाँ पे ज़्यादा लग रही है और इंडिया काफ़ी संतुलित और मजबूत टीम बेसिकली नज़र आ रही है। अब देखिए दोस्तों, ध्यान से सुनिए, इस चैनल के ऊपर हर एक छोटे बड़े फैंटेसी मैच का अपडेट आपको मिलेगा। सो अगर आप फैंटेसी मैच प्ले करते हैं, फैंटेसी टीम बनाते हैं, तो मेक श्योर कि आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। साथ ही आपको कुछ ऑनलाइन अर्निंग के तरीके भी चैनल पे मिलते रहते हैं, तो आप उन्हें भी आजमा सकते हो। ऑफकोर्स फैंटेसी आपका शौक है प्ले करना, हमारा भी है। सो, हम जो टीम बनाएंगे वो आपके साथ शेयर करेंगे। आप नीचे दिए गए Telegram चैनल के लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। हम मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में और हर एक मैच का अपडेट जो है आपको इसी चैनल के ऊपर देखने को मिल जाएगा।